नमस्कार दोस्तों, मध्य प्रदेश में अवैध कालोनियों को वैध करने की प्रक्रिया होगी सरल, विकास शुल्क भी होगा कम। तो दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से जान लेते हैं जो अवैध कॉलोनियों को जो वैध करने की प्रक्रिया है वो सरल होगी, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, ज़्यादा टाइम नहीं लेते हुए। कभी आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जाकर सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूले दोस्तों, ताकि जो रेगुलर वीडियो डालते हैं उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मध्य प्रदेश में 31 दिसंबर 2016 के पहले अस्तित्व में आई लगभग 6000 अवैध कालोनियों को रहवासियों को राहत देने के लिए शिवराज सरकार ने भवन व भूखंड को वैध कर, करने के नियम तो बनाए, लेकिन इसका लाभ नहीं मिल पाया। जटिल प्रक्रिया होने के कारण कॉलोनियों को वैध करने में आ रही दुष्प्रभावियों को देखते हुए अब सरकार प्रक्रियाओं को सरल करने के साथ विकास शुल्क को कम करेगी। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने गुरुवार को मंदसौर में इस संबंध में घोषणा की। दोस्तों, तो नागरीय विकास एवं आवास विभाग के अधिकारियों ने बताया कि मध्य प्रदेश नगर पालिका कॉलोनी विकास नियम लागू किया है। इसमें प्राविधान है कि दो हेक्टेयर क्षेत्र के अधिक कॉलोनी का क्षेत्र होने पर नगर तथा ग्राम निवेश संचालनालय द्वारा अधिकतम तीन चरण में कॉलोनी विकास की अनुमति दी जाएगी। आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग तथा निम्न आय वर्ग के सदस्यों के लिए पंद्रह प्रतिशत आवास रखने होंगे। यदि कॉलोनाइजर भूखंड या आवास की जगह आश्रय शुल्क जमा करना चाहते चाहता है तो उसे अनुमति जो है होगी। ऐसे ऐसी कॉलोनियाँ जिनमें सेवेंटी परसेंट से अधिक निम्न आय वर्ग के वाले जो है निवास करते हैं तो विकास शुल्क का बीस प्रतिशत ही कॉलोनी वासियों से लिया जाएगा, बाकी अस्सी प्रतिशत राशि संबंधित निकाय द्वारा वहन की जाएगी। दोस्तों, इससे विभिन्न श्रेणी की कॉलोनी के लिए 50 प्रतिशत विकास शुल्क कॉलोनी के रहवासियों को देना होगा। ये राशि अधिक होने के कारण रहवासियों तैयार नहीं हो रहे हैं। वहीं नागरिक निकायों की आर्थिक स्थिति भी ऐसी नहीं है कि वे जो है बिना सरकारी मदद के विकास कार्य करा सके। विकास कार्य 50 प्रतिशत पूरा होने पर ही 50 प्रतिशत जो है भवन या भूखंड मुक्त करने का प्राविधान है। अवैध कॉलोनियों में भूखंड या भवन को वैध करने के लिए उसके स्वामी को आवेदन करना होगा। इसके लिए विविध जो है विधिवत शुल्क लिया जाएगा। इस तरह के अन्य प्राविधान भी नियम में हैं। इसको लेकर विभाग को कई सुझाव प्राप्त हुए थे। इसे देखते हुए सरकार ने प्रक्रिया के सरलीकरण और विकास शुल्क में कमी को लेकर विचार किया है। अब इस पर कैबिनेट में अंतिम निर्णय लिया जाएगा। दोस्तों, तो जो जिनका भी जो है कॉलोनियों में अवैध भूखंड या कुछ बना हुआ है तो वो उनको पैसा देना पड़ेगा, ठीक है दोस्तों। तो ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।